अगर कोई कम बोले लेकिन तेज बोले तो वह अपने अंदर कुछ राज रखता है। वह लोग जो अपनी भावनाओं को छुपाते हैं, आमतौर पर सबसे ज्यादा परवाह करने वाले होते हैं। मनोविज्ञान कहती है कि मिजाज में जल्दी चेंजिंग का संकेत है कि आप किसी को याद कर रहे हैं। अगर आपको सपने में भूत नजर आता है तो इस बात का संकेत है कि आपको नई दोस्ती या रिश्ता की शुरुआत करते समय होशियार रहना होगा। एक रिसर्च के अनुसार तेज दिमाग वाले परियोजनाओं पर नजर रखते हैं, जबकि कमजोर दिमाग वाले दूसरों पर। जो लोग किसी चीज की कम परवाह करते हैं, वह उतने ही खुश होते हैं। इंसान खाने के बिना तीन सप्ताह और पानी के बिना ग्यारह दिन जिंदा रह सकता है। एक रिपोर्ट के अनुसार धनी आदमी की बातों को वजनी समझा जाता है, चाहे वह झूठ हो। साइकोलॉजी के अनुसार मनुष्य दो वजह से बदलता है, या तो उसका दिमाग खुल चुका है या उसका दिल टूट चुका है। जो लोग अपने आप से बातें करते हैं, वह लोग दूसरे लोग से काफी तेज मिजाज होते हैं। जो लोग बात करते वक्त पैरों का रुख चाहे थोड़ा सा भी दूसरी ओर रखे तो आपसे ज्यादा बात करना पसंद नहीं करते। अगर आप हर वक्त किसी के सामने उपलब्ध रहते हैं तो बहुत जल्द आप अपनी इज्जत खो देंगे। जो लोग आहिस्ता और धीरे बात करना पसंद करते हैं, बल्कि वह लोगों से ज्यादा बातें करना पसंद नहीं करते और वह अपनी जिंदगी में शांति चाहते हैं। स्वार्थी लोगों के साथ चाहे जितनी भलाई कर लो, उनको अगले दिन भूल जाते हैं। जो लोग किसी के साथ ज्यादा समय गुजारते हैं तो जुदा होने के बाद आखिरी समय तक उन्हीं से संबंधित बात करते हैं। लगभग 20% नौजवानों को बालिग होने से पहले ही डिप्रेशन का सामना करना पड़ता है। अगर आप किसी के साथ अपनी समस्या शेयर नहीं करते तो आप मानसिक तौर पर मजबूत हैं। नौजवान दूसरों के के मुकाबले ज्यादा खतरा मोल लेते हैं। स्वार्थी लोग अपनी सफलता के बारे में बहुत बातें करते हैं। हमारी मनोविज्ञान कहती अगर कोई व्यक्ति ऐनक पहना है तो वह बुद्धिमान होता है। आप आंखों से किसी व्यक्ति का चरित्र और रूप को पहचान सकते हैं। पढ़ने के बाद सोना याददाश्त को बढ़ाने में मदद करता है। अगर कोई हर वक्त आपके दिमाग में रहता है तो इसका संकेत है आप उससे मोहब्बत करते हैं। अगर कोई खूबसूरत चीज़ों और मूर्खाना बातों पर गुस्सा करे तो उसे मोहब्बत की ज़रूरत नहीं है।